इसके पहले वीडियो में हमने देखा कि जाति व्यवस्था हमारी बदल रही है, उसमें परिवर्तन आ रहा है। और परिवर्तन आ रहा है तो क्या-क्या परिवर्तन आए वो हमने कुछ बिंदुओं के माध्यम से जो स्पष्ट किया था। लेकिन अब ये एक प्रश्न ये उठता है कि ये जो परिवर्तन आ रहे हैं उसके पीछे कौन से कारण हैं, क्योंकि बिना कारण के कोई ए, कह सकते हैं कि कार्य नहीं होता है, बदलाव नहीं आता है, परिवर्तन नहीं आता, चाहे वो उसके कारण कुछ भी रहे हों, किसी स्तर के रहे हों, लेकिन कारण अवश्य होते हैं। तो यह हम जाति व्यवस्था में जो परिवर्तन आए हैं और उन परिवर्तन लाने वाले कारकों की जब बात करें तो यहाँ भी हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से इनको स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। उसमें पहला बिंदु है पाश्चात्य शिक्षा एवं सभ्यता। तो जैसा कि हमने हम जानते हैं, हमने देखा पढ़ा कि अंग्रेज़ों के आने से पूर्व भारत में एक धार्मिक शिक्षा का प्रचलन था और जिसमें केवल ब्राह्मणों को ही शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था। शेष जातियों की जहाँ तक बात है तो उनको कोई शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार नहीं था। जाति के लोग अपने जातीय व्यवसाय की शिक्षा परिवारजनों से हम जैसे जानते हैं कि घर में ही प्राप्त कर लिया करते थे। अंग्रेज़ों ने भारत में धर्मनिरपेक्ष एवं सार्वजनिक शिक्षा को प्रारंभ किया था और इस शिक्षा के कारण भारतीयों को रूढ़िवादिता एवं हम कहते हैं कि संकीर्णता से अंग्रेज़ों ने मुक्ति दिलाई, जिससे लोग स्वतंत्रता, समानता एवं भाईचारे की मांग करने लगे। उनमें उनकी वो भावना पैदा हुई स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे की, और इसके लिए वो संघर्ष भी करने लगे, मांग भी करने लगे, आंदोलन करने लगे। तो वैज्ञानिक शिक्षा ने जहां हम कहें कि लोगों में एक तार्किक दृष्टिकोण को जन्म दिया, तार्किक दृष्टिकोण का विकास किया, जिसके फलस्वरूप जाति व्यवस्था निर्बल हो गई, कमजोर हो गई। अंग्रेज़ों के भारत में करीब हम कह सकते हैं कि डेढ़ सौ वर्षों के शासन के कारण भारत में पश्चिमी सभ्यता एवं जो संस्कृति का संपर्क हुआ और पश्चिम की जो अवधारणा जैसे व्यक्तिवाद है, उदारवाद है, भौतिकवाद है, उपयोगितावाद है, इन अवधारणाओं का काफ़ी कुछ भारतीय समाज पर प्रभाव पड़ा।
तो इसके कारण जाति व्यवस्था में हम देखते हैं एक परिवर्तन आने का कारण एक महत्वपूर्ण कारण था, जिसमें पाश्चात्य शिक्षा एवं सभ्यता का होना हमें देखने को मिलता है। दूसरे बिंदु के रूप में हम देखते हैं औद्योगिकरण और नगरीकरण। इससे भी हमारी जाति व्यवस्था में काफ़ी कुछ बदलाव आया, काफ़ी कुछ परिवर्तन आए। जैसे जैसे समाज में औद्योगिकरण हुआ, नगरीकरण हुआ, उससे भी हमारी जाति व्यवस्था कमज़ोर हो गई। जो आज तक जो ग्रामीण गाँव के जो लोग थे, वो अपने कुटीर उद्योगों में या अपने ग्रामीण उद्योगों में व्यस्त थे, उनमें काम किया करते थे, उनसे अपने जीवन यापन किया करते थे। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी और जनसंख्या बढ़ने के कारण उनकी आवश्यकताएँ बढ़ी, आवश्यकताएँ जब वहाँ उन पूरी नहीं होने लगी तो धीरे धीरे यानी एक हम कह सकते हैं कि छोटे मोटे उद्योगों का विकास होने लगा, मशीनों से काम होने लगा। छोटे वो पहले छोटी छोटी मशीनों के माध्यम से काम होने लगा, जहाँ जैसा कि पहले हाथों से काम होता था, कुटीर उद्योग में हाथों के माध्यम से जो भी उत्पादन होता था, धीरे धीरे जब मशीनीकरण हुआ, औद्योगिकरण हुआ और उसके कारण उसका परिणाम ये हुआ कि उसके साथ साथ नगरीकरण की प्रक्रिया भी समाज में प्रारंभ हो गई। तो औद्योगिकरण के कारण जो गाँव के जो लोग थे वह नगरों में जाके बसने लगे, नगरों में जाकर काम करने लगे, नगरों में जाकर काम करने लगे तो वहाँ जो संयुक्त परिवार की एक जो उसमें रहने की, उसके जातिगत नियमों में रहने की जो एक बाध्यता थी, वहाँ उनके सामने वो बाध्यता खत्म हो गई। वहाँ भी बिल्कुल स्वतंत्र हो गए और जहाँ वो स्वतंत्र हो गए तो उनके ऊपर जो जातिगत जो नियम एक हम कह सकते हैं उनके व्यवहार को नियंत्रित रखते थे, उसमें परिवर्तन आ गया। और उसमें परिवर्तन आने के कारण हमारे जैसे इसके कई हम परिणाम देखते हैं, अंतर्जातीय विवाह होने लगे, जीवन साथी अपने कह सकते हैं कि अपनी मर्जी से चुनने लगे। तो इस प्रकार की काफ़ी कुछ जाति व्यवस्था में हमारे में परिवर्तन आए, जिसका एक प्रमुख कारण औद्योगिकरण एवं नगरीकरण माना जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण इसमें रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि नगरों में जहाँ सभी जातियों के जो लोग हैं साथ साथ रहते हैं, इससे भी उनके एक जो बीच में जो जातीय भेदभाव की जो उनकी विचार से उन विचारों में शिथिलता आ गई।
क्योंकि घर बार जब छोड़ के जब अपने पड़ोस में कोई भले ही दूसरी जाति का व्यक्ति रहता है तो वहाँ जातिगत भावना हमारी कमज़ोर पड़ जाती है, वहाँ पर हमारे सामाजिक संबंध जो हैं वह दृढ़ हो जाते हैं। वहाँ व्यक्ति यानी अपनी जातिगत जो नियमों को दरकिनार करने लग जाता है। तो एक ये बहुत बड़ा कारण रहा था जिससे जाति व्यवस्था में परिवर्तन आया। अगला बिंदु है इसमें धन का बढ़ता महत्व। जैसे जैसे व्यक्तियों के पास में धन बढ़ा, धन की वृद्धि हुई, वैसे वैसे भी जाति व्यवस्था हमारी कमज़ोर हुई। वर्तमान में जहाँ जन्म के स्थान पर व्यक्तिगत गुणों को महत्व दिया जाने लगा, धन को महत्व दिया जाने लगा, व्यक्ति का मूल्यांकन जो पहले जातिगत आधार पर हुआ करता था, आज हम देखते हैं कि उसकी संपत्ति, उसके गुण, उसकी योग्यता, इसके आधार पर उसका आकलन किया जाता है, उसको महत्व दिया जाता है। तो ये जब चीज़ें आई, धन का जैसे जैसे महत्व बढ़ा, तो वहाँ भी लोगों में फिर जो जातिगत जो विचार थे वो कमज़ोर हो गए और व्यक्ति धन को महत्व देने लगा। व्यक्ति धन को महत्व देने लगा कि धन उसको प्राप्त करना है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हम अपने जातिगत व्यवसाय में ही लगे रहें, भले ही इसमें हमारा भरण पोषण नहीं हो पाता है, तो उन्होंने अपने जातिगत व्यवसायों को अन्य व्यवसायों को वो अपनाने लगे, जिससे उनको जो आर्थिक जो स्तर है, आर्थिक जो विकास हो सके, तो वहाँ जातिगत जो विचार थे वो कमज़ोर हुए और इससे भी जाति व्यवस्था में परिवर्तन आए। बिंदु चार के रूप में हम देखते हैं स्वतंत्रता आंदोलन। जैसे कि हम जानते हैं कि अंग्रेजों से मुक्ति पाने के लिए एक स्वतंत्रता आंदोलन के जो दौरान हमारे राष्ट्रीय नेताओं ने सभी देशवासियों को एक जाति भेदभाव भुलाकर आंदोलन में कूद पड़ने के के लिए जो आह्वान किया था, उसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि उसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रांत में, विभिन्न प्रांतों में धर्मों, जातियों एवं भाषाओं से संबंधित लोगों ने एक झंडे के नीचे एकत्रित होकर सत्याग्रह किया एवं अपने आप को अनेक आंदोलनों में शामिल कर लिया। उन्होंने आंदोलन किया, स्वतंत्रता का जो आंदोलन था, वहाँ लोग सभी अपने जातिगत भेदभावों को भूल गए थे और उनके सामने सिर्फ एक ही टारगेट था, एक ही उद्देश्य था कि हमें अपने देश को स्वतंत्र कराना है।
तो वहाँ जब सभी जातियों के लोग एक साथ जेलों में रहे, एक साथ साथ वो रहते थे, एक साथ खाना खाते थे, एक साथ खेलते थे, एक साथ पानी पीते थे, उठते थे, बैठते थे, विचार करते थे, तो वहाँ जाति जो भेदभाव था वो समाप्त हो गया है। क्योंकि वहाँ जाति भेदभाव जो था वो एक हम कह सकते हैं कितना महत्वपूर्ण नहीं था, इतना गौण था, उसका महत्व इतना नहीं था जितना उनके सामने जो टारगेट जो महत्वपूर्ण था कि हमको अपने देश को स्वतंत्र कराना है। तो इससे हमारी जो जाति व्यवस्था में जो बदलाव आया है वो बहुत कुछ इसमें बदलाव आया। अगले बिंदु के रूप में हम देखें कि प्रजातंत्र की स्थापना, जैसे जैसे देश में स्वतंत्रता के बाद में प्रजातंत्र की स्थापना हुई, वैसे वैसे जातिगत व्यवस्था हमारी कमज़ोर होती गई, उसमें बदलाव आते गए। ये भी एक महत्वपूर्ण इसका परिवर्तन का कारण रहा है। स्वतंत्रता के बाद में देश में जब हमारा नया संविधान की जो बना और संविधान के तहत हमारे देश में क्रियाकलाप या देश चलने लगा, तो उससे हम देखते हैं कि जैसा कि हमारे संविधान में रंग, लिंग, जन्म, धर्म आदि के आधार पर <coughs> किसी के प्रति कोई भेदभाव हमें देखने को नहीं मिलता है। सभी लोग वहाँ एक समान हैं। हम रंग भेद नहीं कर सकते हैं, लिंग भेद नहीं कर सकते हैं, जन्म के आधार पर सभी बराबर हैं। तो वहाँ एक कह सकें कि सभी देशवासियों को उसमें समान अधिकार, मौलिक अधिकार दे दिए गए। तो जैसे जैसे प्रजातांत्रिक विचारों का की स्थापना हुई देश में, समाज में, और लोगों ने उन्हें ग्रहण किया, जैसे जैसे शिक्षा का प्रसार हुआ, वे जागरूक हुए और इसके कारण भी हमारा जो जाति व्यवस्था में बदलाव आया। अगले बिंदु के रूप में यहाँ हम कहते हैं कि धार्मिक आंदोलन, कुछ धार्मिक आंदोलन भी ऐसे रहे जिससे जाति व्यवस्था को कमज़ोर किया। ये भी एक बहुत बड़ा कारण रहा है, जिनमें ब्रह्म समाज है, आर्य समाज है, प्रार्थना समाज है, रामकृष्ण मिशन और अनेक जैसे नानक, नामदेव, तुकाराम, कबीर आदि इन संतों ने जाति के जो दोषों की हम कह सकते हैं कि बहुत आलोचना की। जो जातिगत व्यवस्था में हमारे ये जो दोष थे, जो कमियां थीं, उनकी उन्होंने भरपूर समाज में कह सकते हैं कि उनको विस्तार से लोगों को समझाया, बताया और इसके प्रति आंदोलन भी किए। तो इसके कारण भी हमारे जातिगत जो हमारे समाज में जो छुआछूत एवं ऊंच नीच की जो भावना हुआ करती थी, उनको समाप्त करने में काफ़ी कुछ इनसे योगदान मिला है। आर्य समाज की हम बात करें, दयानंद सरस्वती की जहाँ तक बात करें, तो उन्होंने जातिगत आधार पर जो हमारा समाज बटा हुआ है उसका भरपूर विरोध किया और उनका मानना था कि सभी जातियाँ ईश्वर की संतानें हैं, सभी एक समान हैं, लेकिन ऊंच नीच की जहाँ तक बात होती है, अच्छे बुरे की बात होती है, तो उसके कर्मों के आधार पर अच्छा बुरा माना जाता है, ऊंचा नीचा माना जाता है। जन्म के आधार पर कोई जाति ऊंची और नीची नहीं होती है। अगले बिंदु के रूप में हम देखेंगे यहाँ यातायात एवं संचार के साधनों की जैसे जैसे उन्नति हुई, वैसे वैसे भी जाति व्यवस्था हमारी कमज़ोर होती गई। यातायात एवं संचार के जैसे जैसे नए साधन पैदा हुए, लोगों में गतिशीलता बढ़ी, विभिन्न प्रांतों के लेके एक दूसरे प्रांतों में आने जाने लगे, विभिन्न धर्मों एवं जातियों के लोग रेल, बस, वायुयान में साथ साथ यात्रा करने लगे। तो इससे उनमें क्या हुआ, एक कह सकते हैं कि सामाजिक संपर्क बढ़ा और सामाजिक संपर्क जब बढ़ा तो उनमें समानता के भाव भी पनपे, समानता के भाव पैदा होने लगे। समानता के जहाँ भाव पैदा होने लगे तो जो छुआछूत की जो भावना थी, ऊंच नीच की जो भावना थी, खाने पीने के जो नियम थे, जो निषेध थे, उनमें धीरे धीरे शिथिलता आई। और जब धीरे धीरे उनमें शिथिलता आई तो हमारी जो जाति व्यवस्था है उसमें बदलाव आने लगा, परिवर्तन आया। अगले बिंदु के रूप में है जैसे स्त्री शिक्षा का प्रसार। स्त्री शिक्षा भी एक महत्वपूर्ण कारण रहा है जाति व्यवस्था को कमज़ोर करने में, या उसमें के जो नियम, जाति जाति व्यवस्था के जो नियम थे, जो निषेध थे, जहाँ ऊंच नीच की भावना थी, वो इससे काफ़ी कुछ कमज़ोर हुई है। जैसा कि हम मानते हैं कि स्त्री शिक्षा एक बच्चों पर जो सबसे पहला जो प्रभाव पड़ता है वो एक माँ का ही प्रभाव पड़ता है। तो जैसे जैसे माँ शिक्षित हुई, वैसे वैसे बच्चों के विचार बदलने लगे, उनमें जागरूकता आने लगी, उनमें सही और गलत का ज्ञान होने लगा। तो जब स्त्रियों में एक शिक्षा का जो प्रसार हुआ, उन्होंने जाति बंधनों को तोड़ा और जाति प्रथा के कारण जो उनको जिन यातनाओं को भोगना पड़ रहा था, सहन करना पड़ रहा था, उनके प्रति उन्होंने विद्रोह कर दिया।
उन्होंने जाति से संबंधित विवाह, खान पान के नियम को हम कह सकते हैं एक चुनौती के रूप में लिया और उनका भरपूर विरोध वे करने लगे। जहाँ नवीन शिक्षा प्राप्त स्त्रियाँ जाति बंधनों को अस्वीकार नहीं करती, उसका परिणाम ही है कि आज हमें अंतर्जातीय विवाह खान पान संबंधी जो शिथिलताएँ हैं, ऊंच नीच संबंधी जो शिथिलताएँ हैं, छुआछूत संबंधी जो शिथिलताएँ हैं, इसमें स्त्री शिक्षा का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। अगले बिंदु के रूप में है संयुक्त परिवारों का विघटन हुआ। एक संयुक्त परिवार के विघटन होने से भी जाति प्रथा में काफ़ी कुछ बदलाव आया। संयुक्त परिवारों में जाति नियमों का जो पालना जो बड़ी कड़ाई से हुआ करती थी, कठोरता से होती थी, एकाकी परिवारों की स्थापना होने के कारण या जैसे जैसे एकाकी परिवारों की स्थापना होने लगी, बढ़ने लगे एकाकी परिवार, वैसे वैसे संयुक्त परिवार के कठोर जो नियम थे वो टूटने लगे, शिथिल होने लगे, क्योंकि उन्हें एकाकी परिवार पर कोई कोई किसी प्रकार का जातिगत नियंत्रण नहीं होता था। तो एक संयुक्त परिवार का जो विघटन की जहाँ तक बात है, तो विघटन के कारण भी जाति व्यवस्था हमारी काफ़ी कुछ कमज़ोर होने लगी। अगले बिंदु है कि जाति पंचायतों का ह्रास हुआ। जैसे जैसे जाति पंचायतों का ह्रास हुआ, वहाँ जाति प्रथा को एक जाति पंचायतें जो दृढ़ता प्रदान करती थीं, उसमें महत्वपूर्ण बदलाव आया जब जाति पंचायतों का ह्रास हुआ। तो वहाँ जातिगत नियमों का पहले जो नियमों का जो उल्लंघन करने वाले लोग थे, उन्हें जहाँ जाति पंचायतें दंड दिया करती थी, जाति से बहिष्कृत कर दिया करती थी, तो वहाँ उन जाति पंचायतों का उन लोगों में बड़ा डर, भय रहा करता था जाति के नियमों का पालना के लिए। लेकिन जैसे जैसे जाति पंचायतों का ह्रास हुआ, जाति पंचायतों की जो ताकत थी, जो शक्ति थी, उसमें कमी आई, वैसे वैसे जाति पंचायतों की वो हम कह सकते हैं कि नियमों का भी लोग उल्लंघन करने लगे और वे अपने संविधान के तहत, कानून के तहत कार्यों को अंजाम देने लगे, तो जिससे भी जाति प्रथा हमारी कमज़ोर हुई है। अगले बिंदु के रूप में जजमानी प्रथा की समाप्ति। जैसा पहले हमने देखा कि जजमानी प्रथा आज वर्तमान में हमें समाज में कहीं भी देखने को नहीं मिलती है। जजमानी प्रथा में जहाँ एक जाति दूसरी जाति की सेवा करती थी, उनमें पारस्परिक निर्भरता थी, किंतु जैसे जैसे औद्योगिकरण हुआ तो वहाँ नवीन व्यवस्थाओं ने जन्म ले लिया। जजमानी प्रथा वहाँ लगभग समाप्त होने लगी, क्योंकि आज एक व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए औद्योगिकीकरण करने के कारण तमाम उसके पास में रोज़गार हैं, तो वही वह कुछ भी काम करने के लिए आज वो स्वतंत्र है और अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता है। तो जहाँ जजमानी प्रथा जो एक जाति दूसरी जाति से का जो संबंध था, एक जुड़ाव था, एक काम करने की जो व्यवस्था थी, वो ख़त्म होते ही जाति प्रथा भी हमारी कमज़ोर हुई। और अंत में एक महत्वपूर्ण जो बिंदु है वो है नवीन कानूनों का प्रभाव। अंग्रेजी काल से ही कई ऐसे कुछ कानून बने जो जाति प्रथा के विरुद्ध थे। हिंदू विवाह वैध करना अधिनियम जैसे उन्नीस सौ चौवन, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, इन कानूनों ने विभिन्न धर्मों एवं जातियों के स्त्री पुरुषों के बीच विवाह संबंधों को वैध घोषित कर दिया। इससे क्या हुआ? इससे जाति में जो अंतर्विवाह के जो नियम थे उनमें शिथिलता आ गई, और उनमें जब शिथिलता आ गई तो अंतर्जाति विवाहों को बढ़ावा मिलने लगा। 1955 के जहाँ अस्पृश्यता अपराध जो जो अधिनियम बना, उसके द्वारा छुआछूत को समाप्त कर दिया गया। कोई व्यक्ति एक दूसरे को अछूत नहीं कह सकता है, यानी छुआछूत के आधार पर हम किसी से भेदभाव नहीं कर सकते। तो भारतीय संविधान की जो जैसे जैसे हमारी स्थापना हमारे देश में हुई, उसके कारण जाति व्यवस्था या जाति प्रथा काफ़ी कुछ कमज़ोर हुई, शिथिल हुई और उसमें तमाम परिवर्तन आए। तो ये कुछ बिंदु हैं, कुछ कारण हैं, इन कारणों के माध्यम से हमारी जाति व्यवस्था में बदलाव आए। आज इस वीडियो में इतना ही।